आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
The structure of flower which forms pericarp and true fruit is. पूछा गया है कि कौन से स्ट्रक्चर से pericarp ऑफ द फ्रूट जो है वो प्रोड्यूस होता है। तो बेसिकली pericarp जो है ये outer portion of the fruit को कहा जाता है, आउटर पोर्शन जो कि आउटर कवरिंग भी हम लोग कह सकते हैं। और ये जिससे बनता है वो होता है वॉल ऑफ ओवरी से। वॉल ऑफ ओवरी से इसीलिए बनता है क्योंकि हमें पता है कि जब एक flower फ्रूट में चेंज होता है तो ओवरी जो है वो उसका फ्रूट बनता है एक्चुअली। और जो ओवरी के अंदर ओव्यूल्स होते हैं या फिर हम लोग कह सकते हैं कि जो उसके अंदर का मटेरियल होता है वो क्या बनता है, वो बनता है सीड्स। तो यहाँ पे pericarp जो है ये आउटर पोर्शन को कहा गया है, जहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि वॉल ऑफ ओवरी जो है वही pericarp फॉर्म करता है इन अ ट्रू फ्रूट। बाकी भी हम लोग देख लेते हैं। तो फर्स्ट है थैलेमस। थैलेमस एक ऐसा पार्ट है जो कि flower के लोअर पेडिकल से बनता है और लोअर पेडिकल होने की वजह से ये सिर्फ किसी किसी flower में या फिर फ्रूट में ही पाया जाता है। जैसे फॉर एग्जांपल एप्पल में ये टेक पार्ट करते हैं इन द फ्रूट फॉर्मेशन, लेकिन बाकी समय क्या होता है कि थैलेमस टेक पार्ट नहीं करते हैं in the fruit formation. Next है आउटर इंटेगुमेंट ऑफ ओव्यूल, जो कि हम लोग अभी अभी डिस्कस किए हैं कि ये सीड में कन्वर्ट होता है। स्टॉक जो है ये कभी-कभी क्या होता है कि कन्वर्ट होता है फ्रूट में, लेकिन मैक्सिमम ये क्या करता है कि ये डिसॉल्व हो जाता है जब फ्रूट फॉर्मेशन होता है। और लास्ट ऑप्शन जो वॉल ऑफ ओवरी है वही हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा और उसी को क्या करेंगे हम लोग टिक कर देंगे अकॉर्डिंगली।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।